हेलो फ्रेंड्स वेलकॉम बैक तो माई यूट्यूब चैनल आज फिर मैं हाजिर हूँ ओटोकेड के एक अच्छी से ट्रिक के साथ जो बहुत प्यारी ट्रिक है जिसको आप यूज कर सकते हैं आपने कम उसमें प्रोजेक्ट में ट्रिक क्या है वो मैं आपको बताता हूं यहां से कुछ ऐसे तीन बाक्सेश है में लिखा हूं अब आपको ड़ी आपको बताया था कि अरे कैसे ईूज कर सकते हैं शेलेक्ट औब्जेक्ट एंटर क्लिक किया स्लेक्ट किया और उसके बाद मैंने एरे किया नमबर मैंने चाहिए 10 और मैं यहाँ पर आ जाओंगा तो मैं मेरे multiple copies हो जाएंगे कुछ ऐसे यह मैं लास्ट वीडियो में बता चुका हूँ वीडियो के लिंक आपको description में आई यहां पर आपको मिल जाएंगे तो इनको भी मैं copy करता हूं यहां से और array कर देता हूं तू और यहां पर आप देखो कि select किया copy यह मैंने यहां पर copy कर दिया और यह मैंने यहां पर copy कुछ इस तरीके से मेरे पास आ गया अब trick क्या है वो बता देता हूं त्रीकी है यहां पर one two one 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 लिखा हूं मैं चाहता हूं कि one से ten तक यहां पर count आ जाए one two three four five six seven eight nine ten कुछ इस तरीके से यहां पर counting आ जाए अब एक तो तरीक है कि आप इससे double click करो फिर यहां पर two लिखो फिर three four five six seven eight कुछ इस तरीके से लिख सकते हो या फिर दूसरा तरीका क्या है जो आप यूज कर सकते हो वो कमांड है टी काउंट कमांड टी सी ओ एंटर करोगे तो टी काउंट कमांड आपकी यहां पर स्टार्ट हो जाएगी आप इस पर क्लिक करें यह आपको बोले दाओ लेकर अबजेक्ट्स, आप अबजेक्ट्स को स्लेक्ट करें यह मैंने सारे अबजेक्ट्स इलेक्ट्स किये, अबजेक्ट्स स्लेक्ट्ट करने के बाद एंटर करें, एंटर करने के बाद आपसे यह पूछेगा, short selected object by X axis. अगर आप X axis पर करते हैं तो यह यह भी X axis ह करनी है वाई करोगे तो वर्टीकल के लिए है अगर आपके पास कोई पर्डीकल अब जक्ट या फिर आप color formerly order तो मैं यहाँ पर X को select करता हूह अब आपसे क्या पूछता है यहाँ पे स्क्टार्टिंग नमबर एंड इंक्रिमेंट तो यहाँ पर दो कोलोने ठीक है मैं चाहता हूँ, increment कितना हो, one के अंदर मैं चाहता हूँ, one, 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 add होता चला जाए, one के बाद two, three, four, five, इस तरीके से, तो मैं increment भी यहाँ पे डालूँगा one का, और करूँगा enter, ठीक है, enter करते ही, यहाँ पे चार option आएंगे, override, override का मतलब इन ही words को वो override कर देगा, prefix मतलब in words स यह words वो पहले लगा देगा, suffix in word के बाद लगा देगा, and find and replace, किसी भी word को आप find करें, उसको replace कर सकते हो, तो सबसे पहले हम करते है, override को, override पे click किया, तो आप देखो, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten होगे, इन ही को इसने override कर दिया, क्लियर है, समझेगे, ठीक है, उसके बाद है, मैं चाता हूँ कि यहां से 20, 20, 19, 20, 11, 12, 13, 14, इस तरीकी से start हो, यहां से नहीं, इधर से start हो, तो इसके लिए मेरे पास क्या trick है, दुबारा से मैं T count पे जाओंगा, enter, object को select किया, enter, x मैंने select किया, यहां पे, अब यहां पे डालना है, कि starting कहा से करनी है, यह starting लेगा यहीं स से, तो यहां से मेरे को starting करनी है, 20 पे, कोमा लगाया, अब मेरे को 20 में से एक एक कम करते चलना है, increase नहीं करता चलना, कम करता चलना है, तो मैं increment में डाल दूँगा, minus 1, simple सी तरीक है, minus 1 डाला, enter किया, and override कर दिया, तो 20, 19, 18, 17, 16, 15, कुछ इस तरीके से आपका यहां पे start हो आशागरतों, यह चीज आपको समझ में आई होगी, यहां से दुबारा चलना है, दुबारा से आप TCO, enter कर सकते हो, decount, select करो, enter, x पे click किया, उसके बाद आपने डाला यहां पे, कि मेरे को start कहां से करना है, 21 से, तो मैंने यहां पे डाला, 21, and 1, 1, 1, increase करना चलना है, enter, और override करता हो, तो 21, 22, 23, कुछ इस तरीके से आपका ही start, clear रख, चलो, दूसरी trick, इसी में दूसरी options क्या है, अगर मेरे पास vertical हो, मालनो मैं इनको सबको select करके, यहां से मैंने select किया, copy कर दिया, यहां से, कि एक portion vertical भी ले लेता हूँ, इन सभी objects को मैं चाहता हूँ, कि 2, 4, 6, 8, ऐ कैसे आ जाए, तो मैं क्या करूंगा, tcount, tco, enter, select किया object, जो ही मेरे पास object है, अब यह जो object है, tco, enter, यह object को आप select करेंगे, ठीक है, enter, उसके बाद, order कौन सा है, x या y, तो मैंने दाला y, क्योंकि यह y axis पे है, तो y पे click किया, कहां से start करना है, मैं चाहता हूँ, 2 से, comma, increment भ किस तरीके से आपका आ जाएगा, समझगे, जो आपका vertical है, y axis में, x axis में, आपको जो भी करना है, ठीक है, उसके बाद, अब अगर मैं इनको delete करता हूँ, मालनो, मैंने यह यहाँ पे delete किया, अब prefix और suffix का दिखाता हूँ, prefix और suffix किस तरीके से होंगे, मालनो, मैंने एक उसमें यहाँ यहाँ पे empty enter, यहाँ पे delete किया, चीक है, और इसको यहाँ पे move, मैं चाहता हूँ, इसके पीछे d1, d2, d3 आजाए, और इसको मैं copy कर देता हूँ, यहाँ से मैंने pick किया, array, and number of copy, और यह मैंने click किया, तो ही मेरे copy होगे, इसके पीछे मैं ल select करो object को, enter, कौन सी axis में है, x में, तो select करो, अब यहाँ पे आप से पूछेगा, क्या लिखना है, मैंने डाल दिया, one, और increment भी मैंने डाल दिया, one का, d1 से लेके चाहता हूँ, enter, जैसी enter करोगे, अब यह पूछेगा, prefix में चाहिए, suffix में चाहिए, तो d के पीछे चाहिए तो में चाहिए, suffix में, तो suffix में क्लिक करो, तो अब आपका यहाँ पे देखोगे, इसके पीछे यहाँ पे, यह देखो, नीचे की तरफ क्यों आया, वो बताता हूँ, इसके पीछे one आया, यहाँ पे आप क्लिक करोगे, तो यह देखो, यह जो इसका space था, वो कम था, इस इसलिए उसने नीचे की तरफ आया, अब इसको मैं तुबारा से अगर करके बताऊं, ताकि आपको यह चीज भी clear हो, कि यह नीचे की तरफ क्यों आया है, कि कि मैं इसको यहाँ से अभी delete करता हूँ, नीचे आने का सिर्फ एक reason था, कि जो आपने यहाँ पे delete किया, empty, enter, यहाँ पे d लिख्या, यह था कि यह जो space है, यह कम था, ताकि वो नीचे आ गया, इसने इस तरीके से space पे नहीं आया, तो मैंने इसको space को increase किया, अब मैं copy करता हूँ, select object, enter, यहाँ से किया, array 10, enter, और य c, o, enter, उसके बाद object को select किया, enter, यहाँ पे डाला x, उसके बाद डाल 1,1, enter, और डाल दिया suffix पे, suffix पे डालती, देखा अब आगे ने, इसके पीछे, d1, d2, d3, d4, d5, d6, d10, prefix करते तो पहले आता, यह रह, अब दूसरा option यह है, कि यह तो होगे suffix और prefix, अगर मैं इसको यहाँ पे, माल लो, मैंने, अब यहाँ पे, दुबारा से मैंने इसको, empty, enter, और एक यहाँ पे word लिखा, dv, dv, लिख दिया, चीक है, अब मैं चाहता हूँ, कि, सबसे पहले तो मैं इसे copy करता हूँ, यहाँ से मैंने copy किया, array 10, और यहाँ पे मैंने copy करता, मैं चाहता हुए है, उनकी जंग है, मैंने 2, 4, 7, 8, 9, 10, इस तरीके से आ जाए, जितने भी मेरे V लिखे हूए, तो मैं क्या करूँगा, TCO, enter, TCO, enter करके object को मैंने select किया, enter, x direction में है, मैंने कर दिया 2, 2, 2, 2, 2, 4, 6, 8, 10, ऐसे करके enter, और उसके बाद मैंने कर दिया find and replace, find and replace पे click करो, क इस चीज़ को replace करना है, मैंने डाल दिया V को, enter, और main enter करना है, जैसे main enter करोगे, तो V को replace करके, वो 2, 4, 6, 8, 10, इस तरीके से करतेगा, तो आप किसी particular word को भी replace कर सकते हो, इस तरीके से, तो ये command एक आपकी ऐसी है, जो बहुत जादा useful हो जाएगी, जब आप tables बनाओगे, ज prefix में कुछ लगाना है, suffix में कुछ लगाना है, तो उन सब चीज़ों में आप इस trick का काफी ज्यादा use कर सकते हो, तो आशा करता हूँ, ये वीडियो आपको अच्छी लगी, अगर वीडियो चेयर करें, और आपने दोस्तों को बोलों कि ये वीडियो देखें, अगर आपक उना है, टना है!